सूरज की पहली किरणों के साथ मंटू निकल पड़ता, चिट्ठियों से भरा थैला कंधे पर, जिंदगी के खबरें पहुंचाने का मिशन लिए। गली-गली, मोहल्ला-मोहल्ला वो साइकिल चलाता, हर दरवाजे पर चेहरे खिलते देख मुस्कुराता। उसकी साइकिल छोटी थी पर सपनों से भरी। चिट्ठियां हवा में पंछियों की तरह उड़ती, हर लिफाफे में छिपी कहानी। मंटू सोचता, कहीं खुशियां, कहीं उम्मीदें, कहीं प्यार के टुकड़े। बच्चे उसे पोस्टमैन बन्ना खेलते, बूढ़े दादी-नाना ज़माने की चिट्ठियों की यादें ताज़ा करते। एक दिन बारिश में एक बूढ़ी औरत खिड़की में टकटकी लगाए थी। उसके बेटे से खबर न आने के डर ने उसे कांपते बना रखा था। मंटू उसके घर चिट्ठी पहुंचाकर हंसाया, कहा, बेटा ज़रूर लिखेगा, चिंता न करे। उसने समझा, ये सिर्फ चिट्ठियां नहीं, जिंदगी के पुल है। वो खबरें सिर्फ पहुंचाता नहीं, महसूस करता था। खुशखबरी पर झूमता, दुख में साथ बैठकर आंसू पोंछता। उस दिन जब पूरे मोहल्ले की परीक्षा के नतीजे आए, वो हर घर खुशियां बांटता हुआ थक नहीं रहा था। मंटू की हवादार दुनिया खबरों की गूंज से भरी थी। हर दरवाजे के पीछे नई कहानी, हर लिफाफे में जिंदगी का एक पन्ना। उसकी साइकिल जिंदगी की धड़कन बनकर दौड़ती, शहर को जोड़ती, रिश्तों की डोर संभालती। मंटू की कहानी हमें याद दिलाती है कि छोटे काम भी बड़ा महत्व रखते हैं। वो हमें जिंदगी के ज़रूरी पुल बनने की प्रेरणा देती है, जो खबरें नहीं, प्यार और उम्मीद पहुंचाते हैं। तो क्यों न हम सब मंटू बने, अपनी जिंदगी की डाक पहुंचाएं और दुनिया को थोड़ा और खुशहाल बनाएं।